नमस्कार, राधे राधे। मैं अर्जुन राजौरिया आपके अपने ही यूट्यूब चैनल HAMARI COACHING में आपका हार्दिक अभिनंदन और बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, पिछले वीडियो में हमने देखा था कि जो आपके समांतर श्रेणी है उसका बेसिक इंट्रोडक्शन 5.1 और 5.2 के बारे में हमने विस्तार से अध्ययन किया था। आज उसी को आगे बढ़ाते हुए अगली कड़ी में हम 5.3 से बनने वाले जो important questions हैं और boardexam में ऐसे क्वेश्चन आते भी हैं और आ भी चुके हैं, उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो देखिए, आज जो अपना टॉपिक रहेगा वो रहेगा 5.3, जिसमें हम पढ़ेंगे समांतर श्रेणी के योगफल के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे? समांतर श्रेणी के योगफल के बारे में, समांतर श्रेणी का योगफल। अब आपको बता दूं मैं, योगफल से संबंधित क्वेश्चन कैसे कैसे आते हैं। पहले बात तो आपको मानना है कि कोई समांतर श्रेणी है, माना कोई समांतर श्रेणी है A one, A two, A three, A four और ऐसे करते कहाँ तक है ये ए एन तक। इसमें जो पहला पद होता है इसे हम कहते हैं प्रथम पद, इसे हम क्या कहते हैं? प्रथम पद या ए। एक होता है आपके पास में डी, डी को बोलते हैं हम सार्व अंतर। सार्व अंतर का निकालने का फॉर्मूला होता है आपके पास में A two minus A one, यानी दूसरा पद माइनस पिछला पद। और एक होता है आपके पास में एन, यानी पदों की संख्या, और एक होता है आपके पास में एस एन। एस एन का मतलब आपके पास में क्या होता है? योगफल। योगफल को क्या बोलते हैं? सम बोलते हैं। अब देखना प्यारे विद्यार्थियों, योगफल निकालने के आपके पास में दो फॉर्मूले हैं, कौन कौन से हैं? तो देखिए, सबसे पहले जो फॉर्मूला है एस एन का, एस एन का मतलब होता है सम ऑफ एन नंबर, यानी एन संख्याओं का योगफल। तो सबसे पहले जो फॉर्मूला है वो क्या है आपके पास में, एन अपॉन में two, two A plus N minus one into में डी। ये आपके पास में योगफल निकालने का पहला फॉर्मूला है। अब ये फॉर्मूला आपको कब लगाना है? जब आपको एन का मान पता हो, ए का मान पता हो और डी का मान पता हो, तब तो आपको ये फॉर्मूला यूज करना है। एक और फॉर्मूला है एस एन का, यानी योगफल निकालने का, वो फॉर्मूला क्या है आपके पास में, एन अपॉन में टू और ए प्लस ए एन। यहाँ पर ए एन की जगह अपन एल भी लिखते हैं। अब देखो इस फॉर्मूले को कब यूज करना है, जब आपके पास में एन मतलब पदों की संख्या हो, ए मतलब प्रथम पद हो और ए एन मतलब या एल उसको बोलते हैं अंतिम पद या लास्ट का पद। जब लास्ट टर्म ये हो तब आप किसका यूज करोगे, इस वाले फॉर्मूले का। ये दोनों फॉर्मूले योगफल के रूप में लिए जाते हैं। और कभी कभी यार अपने पास में डी भी होता है और अंतिम पद भी होता है, तब अपन कौन से फॉर्मूले का यूज करेंगे, इसका। क्यों? क्योंकि ये फॉर्मूला थोड़ा इजी रहता है सॉल्यूशन के लिए। आगे देखें, एक होती है आपके पास में एन धनात्मक संख्याओं का योगफल, एन धनात्मक संख्याओं का योगफल।
अगर मैं एन धनात्मक संख्याओं के योगफल की बात करूं तो उसका डायरेक्ट फॉर्मूला क्या होगा आपके पास में, वो होगा n n plus one upon में टू। ये आपके पास में एन इंटीजर नंबर का क्या होता है, सम होता है। एन इंटीजर नंबर क्या होता है, मतलब धनात्मक यानी पॉजिटिव, और कौन कौन सी संख्या है, एक दो तीन, और आगे चाहे हजार हो चाहे एन हो चाहे दस हजार हो, कुछ भी हो, इन संख्याओं को यदि हमने जोड़ना है तो हम डायरेक्ट इस फॉर्मूले से भी इसका क्या कर सकते हैं, योगफल कर सकते हैं। आगे क्वेश्चन किस प्रकार से होंगे देखते हैं। हाँ तो प्यारे विद्यार्थियों, जो क्वेश्चन आने वाला है वो किस टाइप से होगा देखते हैं। देखिए आपको क्वेश्चन दिया जाएगा एक एपी, एपी में आपको दिया हुआ है दो, फिर आगे है सात, बारह, और इसके कितने पदों का योगफल निकालना है, दस पदों का योगफल निकालना है। मतलब जब भी आपको इस प्रकार का क्वेश्चन दिया जाए आपको करना क्या है, आपको लिखना है सबसे पहले प्रथम पद, प्रथम पद, और प्रथम पद को हम क्या कहते हैं, ए। ए आपको कितना दिया हुआ है, पहली संख्या कितनी है बताओ, दो। आगे देखिए एक होता है आपके पास में सार्व अंतर, सार्वंतर को हम कहते हैं डी, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, A two minus A one. A two है आपके पास में सात और ए वन कितना है दो, सात में से दो माइनस करेंगे तो आपके पास में कितना आ जाएगा पाँच। ये आपके पास में क्या हो गया, डी हो गया। और यहाँ पर दस पदों तक है, बीस पदों तक है, तीस पदों तक है, इसका मतलब ये आपको क्या दे रखी है, एन। एन का मतलब होता है पदों की संख्या, और पदों की संख्या कितनी दे रखी है आपको, दस। अब आपको निकालना क्या है, इसका योगफल निकालना है। क्या निकालना है इसका, योगफल। योगफल को अपन क्या कहते हैं, एस एन, यानी एस एन अपने को ज्ञात करना है। तो देखिए एस एन का फॉर्मूला होता क्या है अपने पास में, एस एन का फॉर्मूला क्या होता है, एस एन बराबर में एन अपॉन में two, two A plus N minus one into में डी। एस एन की जगह आप कितना रखोगे, दस, बराबर में कितना आएगा, दस बटे में दो, आगे आएगा टू इंटू ए, तो देखो दो और ए का मान यानी प्रथम पद कितना दिया हुआ है आपके पास में दो, plus N minus one, N का मान कितना दिया हुआ है आपको दस, तो यहाँ लिखेंगे दस माइनस एक इंटू डी, डी का मतलब होता है सार्वंतर, तो सार्वंतर आप कितना लगा देंगे पाँच। जैसे इसको आगे सोल्व करते हैं ये आ गया दस बटे में दो, ऐसा कैसा ये हो जाएगा अपने पास में चार, दस में से एक गया तो नौ और इंटू में पाँच, ये दस से काटेंगे तो कितना आएगा आपके पास में पाँच, यहाँ पे कितने हो गए आपके पास में चार, और ये कितने हो गए आपके पास में नौ पंजे पैंतालीस। अगर पैंतालीस में चार को ऐड करूंगा तो आपके पास में कितना आएगा उनचास, और उनचास को यदि आप पाँच से गुणा करते हो तो आपके आंसर कितना आएगा दो सौ पैंतालीस। यदि यानी मैं कह सकता हूं कि जो आपके एपी है इस एपी के दस पदों का योगफल कितना होगा आपके पास में दो सौ पैंतालीस होगा। यानी हम क्या लिखेंगे, अतः एपी का दस पदों का योगफल दो सौ पैंतालीस होगा। ठीक है, अब आगे जो क्वेश्चन है वो किस प्रकार से होने वाला है देखते हैं। देखिए प्यारे विद्यार्थियों, जो अगला क्वेश्चन होने वाला है किस प्रकार से होगा देखते हैं। आपके पास में एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि कोई एपी है जिसका प्रथम पद, एपी का मतलब होता है arithmeticprogression यानी समांतर श्रेणी, जिसका प्रथम पद आपको कितना दिया हुआ है पांच, अंतिम पद मतलब ए एन कितना दे रखा है पैंतालीस और योगफल कितना दे रखा है चार सौ। तो आपको निकालना क्या है, एक तो आपको निकालनी है पदों की संख्या और दूसरी चीज निकालनी है क्या, इसका सार्वंतर। तो देखिए मैं लिखूं यहाँ पर इसका दिया है अपने को क्या दिया हुआ है बताओ। अगर बात करें दिए हुए की तो आपको एक तो दिया हुआ है प्रथम पद, प्रथम पद को हम क्या बोलते हैं ए के द्वारा, जो कितना दिया हुआ है पांच। इसके अलावा एक आपके दिया हुआ है अंतिम पद, अंतिम पद को हम क्या बोलते हैं ए एन, या अंतिम पद को ये अपन और किस नाम से जानते हैं एल के नाम से, जो आपको कितना दे रखा है पैंतालीस। इसके अलावा एक आपको दे रखा है योगफल, योगफल को हम क्या कहते हैं एस एन बोलते हैं, और एस एन आपको कितना दिया हुआ है बताओ चार सौ। निकालना क्या है, यानी हमें ज्ञात करना है। यदि हमें ज्ञात करना है तो क्या क्या निकालना है, तो पदों की संख्या, पदों की संख्या को तो हम कहते हैं एन, और एक होता है सार्वंतर, सार्वंतर को हम कहते हैं क्या डी। चलिए प्यारे विद्यार्थियों करते हैं स्टार्ट। अब देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है अपने को, एस एन दिया हुआ है। अगर एस एन दिया हुआ है तो आपको दिमाग में आना चाहिए कि एस एन का फॉर्मूला लगाना है। अब एस एन का कौन सा फॉर्मूला लगाए, सबसे पहले तो ये बात है। तो देखिए क्या इसमें आपको अंतिम पद दिया हुआ है, हाँ। क्या प्रथम पद है, हाँ। अब आपको निकालना क्या है, एन निकालना है। तो अपने पास में एक छोटा फॉर्मूला था एस एन का जो अभी अपन ने पढ़ा था, क्या था बताओ एस एन निकालने का फॉर्मूला, एस एन बराबर में होता है एन अपॉन में two A plus A N. क्या यही पढ़ा था क्या फॉर्मूला? अब इस फॉर्मूले में जो भी मान दे रखे हैं वो रख दो और जो नहीं दे रखे उसका मान आ जाएगा। देखिए एस एन का मान कितना दिया हुआ है, वो दिया हुआ है आपको चार सौ, बराबर में एन का मान आपको नहीं दिया हुआ क्योंकि ये निकालना है। ए का मतलब प्रथम पद कितना दे रखा है पांच, और ए एन का मतलब अंतिम पद कितना दे रखा है पैंतालीस। यदि पाँच और पैंतालीस को यदि मैं ऐड करता हूं तो अपने पास में आंसर कितने आने वाला है पचास। पचास को दो से काटूंगा तो कितना आएगा पच्चीस, और जो गुणा में होता है पच्चीस तो किस में आएगा, इधर डिवाइड में या भाग में, तो बताओ कितना आएगा आपके पास में चार सौ बटे हुए पच्चीस बराबर में कितना आएगा एन। पच्चीस को यदि मैं चार सौ से काटता हूँ तो आपके पास में आंसर कितना आएगा सोलह, यानी पदों की संख्या तो कितनी आ गई सोलह। अब पदों की संख्या के अलावा अपने को क्या निकालना था, सार्वंतर। तो देखिए प्यारे विद्यार्थियों, सार्वंतर निकालने के लिए मेरे पास में एक फॉर्मूला है। देखो अपने को ए एन भी दे रखा है, ए भी दे रखा है, एन भी पता चल गया, और क्या निकालना है, डी। यही तो फॉर्मूला पढ़ा था हमने पाँच पॉइंट एक और दो में। देखिए इसी से करते हैं। ए एन का मान कितना दे रखा है आपको पैंतालीस, ए का मतलब प्रथम पद कितना दे रखा है पाँच, और एन का मान हमने अभी निकाला है कितना सोलह, यहाँ रख देंगे अपन सोलह माइनस एक इंटू में क्या रखेंगे डी, प्लस का पाँच इधर आके किसका हो जाएगा माइनस का, मतलब कितना हो जाएगा चालीस, सोलह में से एक गया तो कितना हो जाएगा आपके पास में पंद्रह इंटू डी। अगर आपको डी का मान चाहिए तो डी के जो भी मल्टीप्लाई में है वो यहाँ पर किसमें चला जाएगा डिवाइड में। इसको काटे पाँच के पहाड़े से तो पाँच अंटे चालीस और पाँच दिया पंद्रह, यानी आपके पास में सार्वंतर तो कितना आ जाएगा आठ बटा तीन, और इसमें पदों की संख्या कितनी आ जाएगी सोलह, यानी हम लिख सकते हैं कि इस एपी में कुल सोलह पद होंगे और इसका जो सार्वंतर है वो कितना होने वाला है आपके पास में आठ बटे में तीन। अब अगला क्वेश्चन आपके एग्जाम में किस टाइप से आ सकता है देखते हैं। हाँ तो प्यारे विद्यार्थी, जो अगले टाइप का क्वेश्चन है वो किस टाइप से आ सकता है आपके boardexam में, देखिए क्वेश्चन हो सकता है कि किसी एपी का प्रथम व अंतिम पद क्रमशः सत्रह और तीन सौ पचास, यानी पहला पद सत्रह है और अंतिम पद तीन सौ पचास है। यदि सार्व अंतर यानी डिफरेंस कितना है नौ है, तो हमें निकालना क्या है, इसमें कितने पद होंगे, मतलब एक तो निकालना है एन, दूसरा इनका योगफल क्या होगा, मतलब एक निकालना आपको एस एन, मतलब आपको पता लग गया क्या तो दिया हुआ है और क्या निकालना है। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं लिखूंगा क्वेश्चन में दिया है, तो यहाँ से देखें दिया है आपको प्रथम पद, प्रथम पद को अपन ए कहते हैं, ए कितना दे रखा है सत्रह, अंतिम पद मतलब आपको अंतिम पद ए एन कितना दे रखा है वो दे रखा है तीन सौ पचास, और सार्व अंतर मतलब डी, डी कितना दे रखा है आपको नाइन। निकालना क्या है, यानी आपको ज्ञात करना है, फाइंड करना है। क्या ज्ञात करना है प्यारे विद्यार्थियों, एक तो आपको निकालना है कितने पद होंगे, मतलब एन का मान निकालना है, और एक आपको निकालना है योगफल, योगफल मतलब होता है एस एन। देखिए प्यारे विद्यार्थियों मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले हमें एन निकालना है। अब आपके पास में ऐसा कोई फॉर्मूला जिसमें ए भी आता हो, ए एन भी आता हो, डी भी आता हो और एन भी आता हो, ये चारों फॉर्म चारों किस में आते हैं, ये चारों आते हैं आपके ए एन वाले फॉर्मूले में, यानी उस ए एन वाले फॉर्मूले से हम किसका मान निकाल सकते हैं, एन का मान। तो देखिए हम अपने पास में जो फॉर्मूला होता है वो होता है एन पदों का ए एन बराबर में A plus N minus one into में डी। ए एन का मतलब होता है अंतिम पद, तो वो आपको कितना दे रखा है तीन सौ पचास, ए का मान कितना दे रखा है सत्रह, प्लस एन माइनस वन, तो एन माइनस वन ऐसे कैसे, और डी का मान कितना दे रखा है आपको नौ। मैंने इसी फॉर्मूले का इस्तेमाल क्यों किया, मैंने इसलिए किया क्योंकि इसमें बाकी के तीनों राशियां आपको पता थी और एक राशि जो आपको पता नहीं थी वो निकालनी थी, इसलिए मैंने इस फॉर्मूले का यूज किया है। बाकी मैं दूसरे फॉर्मूले से इसका सोल्यूशन निकाल सकता हूँ। देखिए प्लस का सत्रह है वो आके इसमें से माइनस होगा तो कितना बचेगा आपके पास में तीन सौ तैंतीस, बराबर में ये रहेगा आपके पास में एन माइनस वन इंटू में कितना नौ, ये मल्टीप्लाई में है तो इसमें किसमें आएगा डिवाइड में, तीन सौ तैंतीस में यदि हम नौ से डिवाइड करते हैं तो आपके पास में कितना बचेगा सैंतीस, और ये माइनस का एक है ये इधर आके किसका हो जाएगा प्लस का, यानी एक प्लस हो जाएगा तो आपके पास में एन का जो मान आने वाला है सैंतीस और एक कितने हो जाएंगे अड़तीस। यानी मैं कह सकता हूँ इस समांतर श्रेणी में आपके पास में टोटल कितने पद होंगे अड़तीस पद होंगे, यानी एक क्वेश्चन का आंसर हमें मिल गया है। अब निकालना क्या है योगफल। अब आप बोलोगे कि सर योगफल का कौन सा फॉर्मूला यूज करें, अपने पास में तो डी भी है और ए एन भी है, मतलब दोनों फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जो फॉर्मूला इजी रहता है वो छोटे वाला है, तो अपन उसी का यूज करेंगे। देखते हैं क्या करना है हमें। जैसे हमें निकालना है योगफल, योगफल को बोलते हैं एस एन, बराबर में क्या होता है फॉर्मूला, आपके पास में फॉर्मूला होता है इसका एन अपॉन में two A plus A N. बताओ एस एन ऐसा कैसा, एन का मान कितना है आपके पास में, एन का मान आ गया आपके पास में अड़तीस बटे में दो, ए का मतलब पहला पद और पहला पद आपको कितना दे रखा है वो दे रखा है सत्रह, और ए एन, ए एन का मतलब अंतिम पद वो कितना दे रखा है तीन सौ पचास। यदि मैं इसको काटूंगा तो यहाँ पर कितना आएगा उन्नीस, यहाँ पर आ गया आपके पास में एस एन, और सत्रह में तीन सौ पचास ऐड करेंगे तो आपके पास में कितना आएगा तीन सौ सड़सठ। तीन सौ सड़सठ को जैसे ही मैं उन्नीस से मल्टीप्लाई करता हूँ आपके पास में जो आंसर आने वाला है वो कितना आएगा आपके पास में सिक्स नाइन सेवन थ्री। ये आपके पास में पदों का क्या होगा योगफल होगा। यानी मैं कह सकता हूँ इस एपी में कितने पद होंगे अड़तीस तो पद होंगे, और इसका जो योगफल है योगफल आपके पास में कितना होगा सिक्स नाइन सेवन थ्री होगा। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, अब इस प्रकार के यदि आपको हमें और भी क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपको यदि हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक और शेयर जरूर करें। और प्यारे विद्यार्थियों सुने ध्यान से, ये chapter अपना यहीं खत्म हो गया है। इस और आगे की जो बोर्ड में एग्जाम में आने वाला है इंपॉर्टेंट chapter वो आपको यूं ही मिलते रहेंगे, बस हमारे चैनल के साथ इसी प्रकार जुड़े रहे। धन्यवाद।